इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं मार्कोनिकॉव और Anti Markovnikov Rule के बारे में। पहला हम लोग देखते हैं Markovnikov rule. Negative part attach to that carbon atom which has lesser number of hydrogen atom. Negative part उस कार्बन एटम पे अटैक करेगा या जुड़ेगा उस कार्बन पे जिसके पास कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन है बाकी के कार्बन एटम से। ठीक है, एग्जांपल से देखते हैं। यहाँ से एच बी आर टूटेगा तो बी आर माइनस निकलेगा। ठीक है, नेगेटिव पार्ट हो गया बी आर माइनस, इसके पास सिर्फ एक ही हाइड्रोजन है, यहीं पे जाके जुड़ेगा। यही कहता है Markovnikov Rule. यहाँ पे सी एच और आके जुड़ गया बी आर और ये C H three H plus आके जुड़ गया इस हाइड्रोजन कार्बन के पास। यहाँ तक ठीक है। अब इसका मैकेनिज्म देखते हैं कि ये होता कैसे है। स्टेप वन में, स्टेप वन में क्या होगा, एच और ये बी आर, ये बॉन्ड टूटेगा। अब ये जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, दोनों जो शेयर करके बॉन्ड बनाए हैं, दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके जाएगा ब्रोमीन के पास। क्यों? क्योंकि ब्रोमीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन। तो यहाँ से H प्लस आयन हो गया और बी आर माइनस आयन हो गया। स्टेप नंबर टू, ये जो H प्लस आयन है ये इस कार्बन पे जुड़ेगा जाके। देखते हैं कैसे, C H three C H double bond C H two, और यहाँ पे हम लोग H प्लस आयन को अटैक करा रहे हैं। तो ये क्या होगा, ये जो कार्बन एटम है ये पाई इलेक्ट्रॉन, दोनों इलेक्ट्रॉन अपने पास ले लेगा और इस कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। देखते हैं C H three C H, ये दोन, दोनों इलेक्ट्रॉन अपने पास ले लिया और इस कार्बन पे आ जाएगा C H two positive charge. ठीक है, इस कार्बन ने इलेक्ट्रॉन लूज किया, इस कार्बन ने इलेक्ट्रॉन लिया, इस कार्बन पे नेगेटिवली चार्ज, तो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल अटैक करेगा इस कार्बन पे और यहाँ पे आज करके जुड़ जाएगा हाइड्रोजन। यहाँ तक ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, H प्लस आयन शिफ्ट होगा, one comma two H plus ion hydride shift करा रहे हैं इस स्टेप में। तो क्या होगा, C H three C H और यहाँ से सी एच टू और ये हाइड्रोजन आ करके लग जाएगा इस वाले कार्बन पे। यहाँ जो कार्बन पे हाइड्रोजन था ये आकर के इस कार्बन पे लग गया, इस कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिवली चार्ज। अब इन दोनों में से two degree carbocation most stable होता है। तब जब भी बी आर माइनस अटैक करेगा तो अटैक करेगा टू डिग्री कार्बोकटायन पे। क्यों? B R minus attack to more stable two degree carbocation to give major product, यानी C H three C H C H three और यहाँ से लग जाएगा ब्रोमीन। तो ये हम लोग का मेजर प्रोडक्ट फाइनल यही होगा। यही है Markovnikov Rule. जो नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल है वो उस कार्बन पे आके अटैक करेगा जहाँ पे less number of hydrogen atom है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Anti Markovnikov Rule.
Negative part attach to that carbon atom which has more number of hydrogen atom. Negative part उस कार्बन पे जाके जुड़ेगा जिसके पास ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम है। यहाँ पे लिए हैं वन प्रोपीन और यहाँ हाइड्रोजन ब्रोमाइड से अटैक कराएंगे परऑक्साइड के प्रेजेंस में। तो क्या होगा, ये जो ब्रोमीन है उसके पास जाके जुड़ेगा जिसके पास ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। यहाँ पे ये डबल बॉन्डेड जो कार्बन है दो, इसमें इस कार्बन के पास ज़्यादा हाइड्रोजन है तो ब्रोमीन जा कर के इस पे जुटेगा, हाइड्रोजन जा कर के इस पे जुटेगा, ठीक है। आइए अब इसका मैकेनिज्म देखते हैं। स्टेप वन में, स्टेप वन में क्या होगा, ये जो परऑक्साइड है आर ओ ओ आर, ये टूट करके हम लोग को इसका फ्री रेडिकल मिलेगा, ठीक है। तो स्टेप टू में क्या होगा, ये जो फ्री रेडिकल है टू आर ओ, ये क्या करेगा, एच बी आर से रिएक्ट करेगा। तो देखते हैं किस तरह से ये जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन आपस में इस तरह से डिवाइड होगा कि ब्रोमीन के पास एक इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, होमोलिसिस फिजन हो रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, हाइड्रोजन जा करके इससे जुड़ जाएगा, मिलेगा हम लोग को आर ओ एच, ठीक है। और ब्रोमीन के पास बच गया एक इलेक्ट्रॉन, ये ब्रोमीन का फ्री रेडिकल, यहाँ तक ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये जो फ्री रेडिकल है बी आर ब्रोमीन का, ये अटैक करेगा इस वाले कंपाउंड को। आइए उसको समझते हैं स्टेप नंबर थ्री, ठीक है। इस कंपाउंड को लेते हैं C H three C H double bond C H two, और ये अटैक कर रहा है इस पर ब्रोमीन का फ्री रेडिकल। तो ये जो ब्रोमीन है आ करके जुड़ेगा इस कार्बन पे, और ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है आपस में स्प्लिट होगा, इसको एक इलेक्ट्रॉन, इसको एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा, ठीक है। इसको देखते हैं C H three C H C H two, इन दोनों को मिल गया एक एक इलेक्ट्रॉन। अब ये जो ब्रोमीन फ्री रेडिकल है या तो इस कार्बन पे अटैक करेगा या तो इस कार्बन पे अटैक करेगा, ठीक है। पहला हम लोग देखते हैं जब इस वाले कार्बन पे आकर के जुड़ रहा है, ब्रोमीन इस कार्बन पे आके जुड़ गया, इस कार्बन पे हो गया फ्री रेडिकल, ये है वन डिग्री फ्री रेडिकल। अब दूसरा और क्या हो सकता है, C H three C H C H two, यहाँ पे जाकर के ब्रोमीन जुड़ेगा और इस कार्बन को मिलेगा फ्री रेडिकल, और ये है टू डिग्री फ्री रेडिकल। ये जो वन डिग्री फ्री रेडिकल है ये लेस स्टेबल है एज कंपेयर टू ये टू डिग्री फ्री रेडिकल, ठीक है। अब हाइड्रोजन आकर के जुड़ेगा इस टू डिग्री फ्री रेडिकल पे, ठीक है। स्टेप फोर में देखते हैं C H three सी एच इस पे फ्री रेडिकल, सी एच टू और इस पे आके ब्रोमीन जुड़ा हुआ है। अब इस पे एच बी आर अटैक करेगा और यहाँ पे हम लोग को मिलेगा C H three, C H two, C H two और इससे ब्रोमीन जुड़ा हुआ है और प्लस ब्रोमीन का फ्री रेडिकल। इस स्टेप में क्या हुआ इसको समझते हैं। ये वन डिग्री लेस स्टेबल है as compare to two degree free radical, ठीक है। तो ये एच बी आर जब अटैक किया तो इस वाले कार्बन यानी टू डिग्री फ्री रेडिकल पे अटैक किया। तो कैसे ये जो एच और बी आर आपस में सिग्मा इलेक्ट्रॉन शेयर करके बॉन्ड बनाए, ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेके गया, ब्रोमीन एक इलेक्ट्रॉन लेके गया, ब्रोमीन का फ्री रेडिकल मिला और ये जो हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेके गया इस वाले कार्बन से आकर के जुड़ गया, यानी यहाँ पे कार्बन पे एक इलेक्ट्रॉन था, हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेके गया, दोनों के बीच में सिग्मा बॉन्ड बन गया और हम लोग को मिला यहाँ पे सी एच टू, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये Anti Markovnikov Rule समझ में आया होगा। मिलते हैं तो ऐसा ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, देखने के लिए थैंक यू.